हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है काजल की रसोई में आज मैं बहुत ही फेमस डिश बनाने जा रही हूँ जिसका नाम है पालक पनीर अगर आपको ये मेरी रेस्पी पसंद आती है तो आप ज्यादा से ज्यादा इसे लाइक करें शेयर करें और सबस्क्राइब करें तो आएए पालक पनीर फी रेस्पी को शुरू करते हैं इसकी लिए हमें चाहिए 200 ग्राम पालक के पत्ते 200-500 ग्राम पनीर दो कटे हुए प्यास, दो कटे हुए टमाटर, तीन से चार चमच मलाई इसको मैंने फैट लिया है अगर आप चाहें तो इसमें क्रीम भी डाद सकते हैं तीन से चार चमच तेव लिया है मैंने और एक बड़ी चमच बेशन तस्ते बारा कलियां लैसुन, एक इंच कटा हुआ अधरक, आधा चमच जीरा, नमक स्पदानुसार, आधा चमच गरामसाला, आधा चमच धनिया पाउडर, आधा चमच लाल मिर्च, आधा चमच हल्दी पाउडर और धनिया जो बाद में हम यूज करेंगे सबसे पहले गैस ओन करके हम पतिला रखेंगे और इसमें एक लीटर पानी डाल देंगे जब पानी उबलने लगेगा, तब हम इसमें पालक के पत्ते डालेंगे अब पानी उबलने लगा है, हम मैं इसमें पालक के पत्ते डाल दूँगी, जिसे हम 5 मिनाट तक गरम पानी में पका लेंगे, पालक के पत्ते डालने के बार मैंने इसको डख दिया है, मैंने पालक के पत्तों को गरम पानी से निकाल लिया है, और तब इसके उपर मैं थोड़ा सा ठंडा पानी डाल दूँगी, ताकि पालक के पत्तों का रंग हरा रहे और ये ज़्यादा ना पके, अब इन पालक के पत्तों को ब्लेंडिंग जार में डाल कर, हम जार को एक तरफ रख देंगे, अब मैंने कड़ाई गैस पर रख दी है, और इसमें दो टेबल स्पून तेल डालेंगे, और जब तेल गरम हो जाएगा, तो हम इसमें बाकी मसाले डाल कर शुरू करेंगे, अब मेरा तेल गरम हो गया है, सबसे पहले मैं इसमें जीरा डालूंगी, और फोड़ी देर के लिए जीरे को भून लेंगे, इसे बाद इसमें अगरत, लेटों और कटी हुई, प्याव डाल कर, 3-4 मिनट तर धीमी आंच बे इसको पका लेंगे, 3-4 मिनट हो गए हैं, अब हमारे प्याज भून गए हैं, हमने इनको बहुत ज्यादा नहीं भूनना है, अब हम इसमें कटे हुए तमाटर डाल देंगे, और इसको लगभग 2 मिनट तक भूनते रहेंगे, जब तमाटर थोड़े नरम हो जाएंगे, तब हम गैस को बंद कर देंगे, हमारा मसाला बंद कर त्यार हो चुका है, तमाटर गल चुके हैं, अब हम गैस को बंद कर देंगे, और 5 मिनट तक ये मसाला धंडा हो जाएगा, इसके बाद हम इसको ब्लैंडिंग जार में डाल देंगे, जिसमें हमने पालक डाला हुआ है, और उसके बाद हम इस अब मेरा मसाला ठंडा हो गया है, मैंने इसे ब्लेंडिंग जार में पालक के साथ डाल दिया है, अब थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसे आपको पीश के दिखाती हूँ, अब मेरी पालक पिश कर तयार हो गये, ते करम हो गया है, अब सबसे पहले हम इसमें बेशन डाल कर थोड़ी देर के लिए भून लेंगे, मेरा बेशन भून गया है, इसमें आब हम हल्दी, लाल मिरच, धनिया पाउडर और नमक डाल देंगे, इसको एक मिनट तक चलाएंगे, और इसके बाद हम इसमें पालक का पेस्ट डाल देंगे, और इसमें दो मिनट तक धीमी आज पे चलाते रहेंगे, हमारी पालक पक गई है, अब हम इसमें घरा मसाला डाल देंगे, एक चमच मलाई डाल देंगे, इसको मलाई को अच्छे से घिला कर, इसमें हम जो पनीर काट रखा है, इसके टुपड़े डाल देंगे, मैंने छोटे टुपड़े काटे हैं, आप चाहें तो इससे बड़े टुपड़े भी काट सकते हैं, और पालक डालने के बाद आराम से धीरे धीरे हिला देंगे, और इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे, पालक पनीर बन कर तयार हो गया है, अब मैं इसे परोस के आख को दिखाती हूँ, मैंने पालक पनीर को एक बाउल में डाल दिया है, मैं इसे गार्निश करके दिखाती हूँ, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, दो चमच मलाई डाल देंगे, और पनीर को ग्रेट करके इसके उपर डाल देंगे, पालक पनीर के सबजी देखिया, बनकर तयार हो गई है, इसे रोटी, पराठा, नान, किसी भी चीज़ के साथ खाया जा सकता है,